वृंदावन में एक निर्धन ब्राह्मण रहता था, जो बांके बिहारी के प्रति अगाध श्रद्धा रखता था। उसके लिए हर सुबह और शाम मंदिर में बांके बिहारी के दर्शन करना अनिवार्य था, अन्यथा उसका मन किसी भी कार्य में नहीं लगता था। जब भी मंदिर में भंडारा होता, वह अवश्य हिस्सा लेता। एक दिन ब्राह्मण की बेटी की शादी तय हो गई। उसी दिन ब्राह्मण को बांके बिहारी के मंदिर में भंडारे की सेवा भी निभानी थी। ब्राह्मण बड़ी उलझन में था। एक ओर बेटी की शादी और दूसरी ओर बांके बिहारी की सेवा। उसने सोचा,
अगर मैं यह बात पत्नी को बताऊंगा तो वो नाराज हो जाएगी। वह पक्का कहेगी कि बेटी की शादी महत्वपूर्ण है और भंडारे की सेवा एक दिन रुकने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कोई और इसे संभाल लेगा, पर बेटी की शादी दोबारा नहीं होगी।
ब्राह्मण ने तय किया कि वह मंदिर की सेवा छोड़ना नहीं चाहता, पर उसे यह भी पता था कि उसकी पत्नी उसे मंदिर जाने नहीं देगी। इसलिए बेटी की शादी के दिन ब्राह्मण सुबह सुबह बिना बताए ही मंदिर पहुंच गया। वहां उसने भंडारे में अपनी सेवा दी और शाम को जल्दी घर लौट आया, पर तब तक बेटी की शादी और विदाई हो चुकी थी। घर पहुंचने पर उसकी पत्नी ने उसे आराम से बैठने और चाय पीने को कहा। ब्राह्मण को आश्चर्य हुआ कि कोई भी उसे डांट नहीं रहा था और न ही कोई पूछताछ कर रहा था कि वह शादी में क्यों नहीं था। उसकी पत्नी भी प्रेम पूर्वक बात कर रही थी। ब्राह्मण ने सोचा कि जो हुआ उसे छोड़ देना ही बेहतर है, सब प्रभु की इच्छा है। कुछ दिनों बाद शादी की तस्वीरों का एल्बम घर आया। ब्राह्मण ने सोचा कि वह शादी में नहीं था, तो चलो देख लेता हूं कि शादी कैसी रही। लेकिन उसे आश्चर्य हुआ जब उसने देखा कि हर तस्वीर में वह भी मौजूद था। ब्राह्मण भावुक हो गया और बांके बिहारी को मन ही मन धन्यवाद देने लगा। अगले दिन वह मंदिर गया और बांके बिहारी के सामने खूब रोया।
अब वह नियमित रूप उसने प्रण
से बांके बिहारी की सेवा करेगा किया, क्योंकि उसे विश्वास हो गया था कि सच्चे भक्त को भगवान कभी अकेला नहीं छोड़ते। इस घटना से हमें भी सीखना चाहिए कि हमें भगवान और गुरु पर अटूट प्रेम और विश्वास रखना चाहिए। भगवान अपने भक्तों को कभी भी गलत मार्ग पर नहीं जाने देते, बल्कि हर समय उनके साथ खड़े रहते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी तक हमारे साथ इस वीडियो में बने हुए हैं तो कृपा करके बताएं कि आप हमें किस प्रदेश से देख रहे हैं, ताकि हम आपको आपके अंचल की कहानी बनाकर दिखा सके।